जयनद की पकार प्रतिस बात है एनार्द दिवितियक्राइम ब्रांज ने हथ्या की मामले की घुशित अपराधी और सुनील तिल्लू परवेशमान गिरोह के सदस्य को अपराध शाखा ने गिरफतार किया एनार दिवितिय क्राइम व्रांच की टीम ने सुनिल दिल्लू प्रवेश्मान गिरोह के एक सक्रिय सदस्य निशांत भार्धवाज उर्फ हनी त्यागी निवासी होलंबी कला को गाउं जाने बागपत मेरट रोड योपी के पास से गरफतार किया आरूपी ब्रह्म प्रकाश निवासी खेहरा खुर्द की नुशन्स हत्या में वांचित था उलिस अधिकार के मुताबिक एसाई सतेंद्र दहिया को गुप्त सुचना मिली थी कि निशांत भार्धवाज उर्फ हनी त्यागी नाम का एक व्यक्ति थाना नरेला और द्युगिक शेत्र दिल्ली में दर्ज एक हत्या की मामले में वांचित बागपत मेरट हाईवे यूपी पर आने वाला है इसके बाद डिसीपी विचित्र वीर और जॉइंट सीपी स्टी मिश्वा के निर्देश पर एसीपी नरेंद्र सीही की निगरानी में पुलिस टीम का गठन किया गया गुप्त मुख्बिर की सुचना पर आरोपी निशांत भारदवाज के एक धाबे गंगनहर गाउजानी बागपत मेरट रोड के पास से ग्रफतार किया गया जाच के दोरान सिसी टीवी फुटेज के माध्यम से शूटरों की पहचान अमित उर्फ मीता और पवन उर्फ पोना निवासी बवाना की रूप में हुई दोनों शूटरों को ग्रफतार कर लिया गया और आगी की जाच के दोरान गैंग्स्टर प्रवेश मान उर्फ सागर को भी मामले में अपचारी ग्रूप से ग्रफतार कर लिया गया इसके अलावा अंकित तागी निवासी होलंबिक गराब और देव निवासी ववाना नाम के इंदोग और आरोपियों को भी इस हद्द्या में साजिश रचने के आरोप में गरफतार किया गया। आरूपि निशान्थ भारदवाश पर्ग पहनी त्यागी को इस मामले में कभी गिरफ़तार नहीं किया गया था और मामलादर जोढ़ी के बाद सही पराहर था अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो किरिपया चैनल सब्सक्राइब कर लें लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ नमस्कार